ये भारत को तो खबर चाहिए होती है हमारे खिलाफ।
राम राम बोलेंगे, पाकिस्तान को पेलेंगे।
इतनी सी बात होती, पिंक को रेड और रेड को मैरून करके वो पेश करते हैं हेडलाइंस में।
कि आखिर क्यों पाकिस्तानियों से ये पूरी दुनिया परेशान है?
क्योंकि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है।
एक मुस्लिम इमाम क्लेरिक वहां पे था जिसको निकाल दिया,
जो कट्टरपंथी सोच का सबसे बड़ा ठेकेदार था।
उसको बोला तुम वापस जाओ, पाकिस्तानी था एक्चुअली।
ये इटली के लिए ऐसा सिरदर्द बन गया कि सरकार को देश से बाहर करना पड़ा।
जो हमास जैसे आतंकी गुट को फ्रीडम फाइटर बताता है।
वेस्ट पसंद नहीं है, अगर आपको पश्चिम पसंद नहीं है तो जाते क्यों वहां?
जिसने इजरायल को हत्यारा तो वहीं अमेरिका को आतंकी करार दिया।
देखिए, रेडिकल इस्लामिस्ट है ना, उनका एक तरीका है काम करने का, भारत में भी यही करते हैं।
मैं जानता हूं
यार ये सब देखने के बाद मैं यही बोलूंगी कि ये कौम जहां भी रहती है, जहां भी जाती है, बस गंद ही फैलाती है।
अजीब जानवर है।
और हम हिंदुस्तानी नहीं, पूरी दुनिया परेशान है इनसे।
इतना ही नहीं, इस इमाम ने इटली सरकार के खिलाफ भी जहर उगला।
तो मतलब ये होशो-हवास में दी जा रही होती है ऐसी स्टेटमेंट्स।
दुनिया में अब पाकिस्तानी भगाओ अभियान हो रहा है।
ये जितने भी ऐसे जुल्फिकार खान जैसे पगलेट हरकतें करते हैं, ये वेस्टर्न कंट्रीज में करते हैं दोस्तों। They do it in western countries, ये कभी मुस्लिम देशों में नहीं करते। आप करके दिखा दो।
सही बात है यार।
पाकिस्तान एक ऐसी कौम है जो जलील होने के लिए ही पैदा हुई थी।
कि doctor ZAKIR NAIK please go home, please please go home, go back.
ZAKIR NAIK जैसे भगोड़े जलील इंसान भी पाकिस्तान को जलील कर रहे हैं और दूसरी तरफ पाकिस्तान के इमाम मौलाना इटली में जाकर वहां भी अपनी थू थू करवा रहे हैं। और इस पर ये पाकिस्तान के जो लोग हैं वो यही बोलेंगे कि इसमें भी मोदी जी की साजिश है, क्योंकि मोदी जी की पहुंच पता है ना कहाँ तक है। <laughs> मैं तो एक ही बात बोलूंगी भाई, मेलोनी एक ही दिल है, कितनी बार जीतोगी। <laughs> हाँ तो भाई, इस इमाम, इस मौलाना ने ऐसा क्या कांड किया कि इसको इटली से बाहर फेंका जा रहा है, ये सब जानने के लिए चलते हैं मेजर सर के पास।
यूरोपियंस अब सड़क पे आ गए हैं। काफी टाइम तक तो यूरोपियन सो रखे थे, उनको बड़ा डर लगता था कि अगर हम ऐसा बोलेंगे तो लोग समझेंगे कि हम रंग भेद कर रहे हैं, हम रेसिस्ट हैं। अब यूरोपियंस कह रहे हैं कि यार चढ़ो, तुम्हें जो बोलना है बोलो, ये हमारे देश का बेड़ा गर्क कर रहे हैं, हमारे घरों का बेड़ा गर्क कर रहे हैं, now we have to fight back. ये ये मैं बहुत पहले प्रिडिक्ट कर चुका था दोस्तों इसको। मेरा एक आर्टिकल है कैलिफ ऑफ लंदन, वो मैंने लिखा था 2017 में, ठीक है, और तब भी मैंने लिखा था कि ये प्रॉब्लम यूके में है, जितना मुझे दिखा। अब ये इटली वाला मामला मैं आपको बताता हूँ, this is fascinating. Zulfikar Khan है इसका नाम, चौवन साल का पाकिस्तानी इमाम है, बोलोना इटली में था। इसको 8 अक्टूबर को निकाल दिया, बोला कि तुम पहली फुर्सत में निकलो यहां से। ये पहले तो चुप था, धीरे धीरे 2023 से इसने जहर भरना शुरू कर दिया लोगों में। ये रेडिकल इस्लामिस्ट आइडियोलॉजी प्रोपोगेट करता था, एंटी वेस्टर्न, एंटी सेमेटिक।
होमोफोबिक और एंटी फेमिनिस्ट रेटरिक था इसका। ये कहता था कि जो स्टेट ने टैक्स तुम्हारे ऊपर लगाया, यानी कि इटली ने जो तुम्हारे ऊपर टैक्स लगाया, तुम वो टैक्स मत दो इटली को। Claiming resources to stay within the Muslim community and refer to homosexuality as a disease that Muslims must combat. इसके अलावा इसने वीडियोस पोस्ट करे नवंबर 2023 से लेकर अप्रैल, अप्रैल 2024 तक। वेस्टर्न कंट्रीज को बोला कि तुम इसराइलियों को सपोर्ट करते हो, और इसने बोला कि अल्लाह अल्लाह से इसने फरियाद करी, दुआ करी कि जो वेस्टर्न पश्चिमी देश हैं, मगरिब के देश हैं, उनको बर्बाद कर दो। और इसने हमास और हिजबुल्लाह की तारीफ भी करी इस जुल्फिकार खान ने। इसने मई 2024 में एक मॉस्क में हमास की बड़ी तारीफ करी, बोला कि वो अपने लैंड को डिफेंड कर रहे हैं, और ये बोला कि वो टेररिस्ट ग्रुप नहीं है। एंड एंटीसेमिटिज्म यानी कि जूस के खिलाफ जो uh, कोई भी काम होता है उसका एंटीसेमिटिज्म बोलते हैं, मैं लूजली आपको ट्रांसलेट कर रहा हूं, कह रहे हैं ऐसा कुछ होना ही नहीं चाहिए, बेकार है। और इसने अमेरिका और इसराइलीज को टेररिस्ट बताया और बोला कि Hamas, Hezbollah, Syria, Iran, Yemen ये कभी सिविलियंस को हार्म नहीं करना चाहते। और फिर इसने अल्लाह से दुआ करी कि वेस्टर्न कंट्रीज पे यू नो को उनका बुरा हो जाए, डिस्ट्रॉय हो जाए वो। और फिर इसने इटालियन कॉन्स्टिट्यूशन को, सुनिएगा ये मजेदार आदमी है, इसने इटालियन कॉन्स्टिट्यूशन को डिफेंड करा। अब मैं आपको दो तीन चीजें बताता हूं, फिर मैं आगे बताऊंगा इसको। मुझे तो एक बात ही समझ में नहीं आती कि अगर आपको वेस्ट पसंद नहीं है, अगर आपको पश्चिम पसंद नहीं है, तो जाते क्यों हो आप? और वही सेम देखिए, रेडिकल इस्लामिस्ट है ना, उनका एक तरीका है काम करने का। भारत में भी यही करते हैं, हर जगह एक ही तरीका, एक तरीका है काम करने का, ठीक है। पहले आप जाओ कहीं पे किसी भी देश में और वहां पे जाके आप उस देश के संविधान को समझो और उसका फायदा उठाओ और आप ह्यूमन राइट्स का फायदा उठाओ। इसने क्या बोला, जुल्फिकार खान ने इमाम है, ये कह रहा है वेस्टर्न कंट्रीज, खुद एक वेस्टर्न कंट्री में रह रहा है, खुद एक वेस्टर्न कंट्री में रह रहा है और कह रहा है कि जिस देश में तुम रह रहे हो, ये वहां के मुस्लिम्स को भड़का रहा है और बोल रहा है भाइयों जिस देश में तुम रह रहे हो, जिस मुल्क में, इटली में तुम रह रहे हो, जिसका तुम नमक खा रहे हो, जहां पे तुम काम कर रहे हो, तुम इसको टैक्स मत दो, तुम बगावत कर दो अपने मुल्क से। ये भड़का रहा है। और जब इसको यह बोला कि हम तुम्हें निकाल देंगे, तुम्हारे खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी, तो जुल्फिकार खान ने सिंपल सी बात यह बोली है कि ये तो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ये तो फ्रीडम ऑफ, देखिए कितनी खूबसूरती की बात है ये, ये तो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, आपका कॉन्स्टिट्यूशन मुझे अलाउ करता है। यही अगर मुस्लिम देश में होता ना, यही अगर मुस्लिम देश में होता, सर तन से जुदा, सर तन से जुदा। तुम करके देखो ये, ये जितने भी ऐसे जुल्फिकार खान जैसे पगलेट हरकतें करते हैं, ये वेस्टर्न कंट्रीज में करते हैं दोस्तों। They do it in western countries, ये कभी मुस्लिम देशों में नहीं करते। आप करके दिखा दो। ये तो बहुत बड़ी बात कर रहा है। पाकिस्तान अपने आप को डेमोक्रेसी कहता है, झूठी सही, झूठी ही सही, पाकिस्तान अपने आप को डेमोक्रेसी कहता है। अब पाकिस्तान में करके दिखा दो, ये आईएसआई आपको उठा के ले जाएगी, काली वीगो आएगी, बैठा के ले जाएगी, चार दिन के बाद छोड़ेगी, चार दिन के बाद आप ऐसे मुस्कुराते हुए निकलेंगे, सॉफ्टवेयर अपडेटेड आपका होगा, वाह वाह, आप कहेंगे पाकिस्तान जैसी कोई जगह ही नहीं।
आईएसआई के पास है खास इंस्ट्रूमेंट्स जिससे वो सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं। आप सऊदी अरेबिया में जाके देखिए, ये सारी की सारी ना, ये रेडिकल इस्लामिस्ट पॉलिटिक्स है दोस्तों, उसको समझने की जरूरत है। आप कहीं पे भी देखना, भारत में भी आप देखेंगे कि रेडिकल इस्लामिस्ट, मैं मुसलमानों की बात नहीं कर रहा यहाँ पर, मैं रेडिकल इस्लामिस्ट की बात कर रहा हूं, इनका गठजोड़ लेफ्ट के साथ रहता है, वामपंथियों के साथ। और वामपंथी भी इतने गधे हैं, इनके साथ गठजोड़ करते हैं। और जब उनको ये बात भली भांति उस चीज से परिचित है, राइट, कि किसी भी इस्लामिक देश के अंदर ये गठजोड़ नहीं है। आपको क्या लगता है रेडिकल इस्लामिस्ट का सऊदी अरेबिया में लेफ्ट के साथ कोई गठजोड़ है? वहां पे लेफ्ट है ही नहीं। मुस्लिम देश में लेफ्ट हो जाए वो पनपने नहीं देते, सरतन से जुदा स्ट्रेट अवे। और कम्युनिस्ट कंट्री में इस्लाम को नहीं पनपने देते। चाइना देखिए, शिंजियांग प्रोविंस में पंद्रह सौ मस्जिदें तोड़ दी उन्होंने। क्या बोल के कि मस्जिद में गुंबद है। कह रहा है गुंबद तो चाइना का आर्किटेक्चर है ही नहीं। आप दिमाग देखिए इनका, चाइनीज का। चाइनीज कह रहे हैं कि तुम्हारा मस्जिद, मस्जिद के ऊपर गुंबद हो गोल। उसने बोला ये तो चाइनीज है ही नहीं, ये कहा तो अरे अरब से आया है ये। क्या साहब अरब से आया है? कह रहे नहीं, चाइना में बनाओगे तो हमारे हिसाब से बनाओगे। चाइनीज ने कुरान चेंज कर दी। इनसे बोला कि भाई कुरान के अंदर कोई चाइनीज आदमी तो है ही नहीं, किसी चाइनीज आदमी की तो कहानी इसमें होनी चाहिए। आपने कितने लोगों को मेंशन करा है कुरान में, कितने लोगों का नाम लिया है आपने, इसमें एक भी चाइनीज नहीं है। तो जो वहां पे मौलवी मौलाना थे उन्होंने बोला कि नहीं, एक्चुअली ऐसा है साहब कि ये तो जो कुरान जो थी, जो नाजिल हुई या रिवील हुई, ये तो सऊदी अरब में हुई, तो उसमें चाइनीज का क्या मतलब है? कह रहे कैसे बच्चों वाली बात कर रहे हो, तुम रह रहे हो चाइना में, खा रहे हो चाइना में, इसमें कोई चाइनीज कैरेक्टर नहीं है, चेंज करो। उन्होंने पूरी कुरान एडिट कर दी अपने हिसाब से। अब उसमें चार पांच चाइनीज कैरेक्टर डाल दिए। पूछा इमामों से, ये जैसे इमाम है ना जुल्फिकार खान, देखो जहां पे चलती है वहां पे रेडिकल इस्लामिस्ट अपनी चला देता है, वो चला देता है अपनी। तुम चाइना में चलाओ, मजा आ जाएगा तुम्हें। उसने बोला कि नहीं साहब, हम सुअर हराम है, नाचना गाना हराम है, शराब हराम है। तो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने इकट्ठा करा इमामों को, बोला कि ठीक है तुम्हारे लिए हम दावत कर रहे हैं। तो आए दौड़े दौड़े, दावत में शराब थी और सुअर था। पहले बोला इमाम साहब, और कई सौ इमाम, मतलब ऐसा नहीं कि एक दो, कई सौ इमाम, पहले ये सामने सुअर, इसको खाओ। कि नहीं खाएंगे। कह रहे नहीं खाओगे तो फिर इस दुनिया से जाओगे। तो इमाम ने बोला शौक से खाएंगे। खाया, टाइट भी कर दिया इनको, समझ रहे, टाइट टाइट भी कर दिया। और फिर बोला नाचो। ये फोटो है नाचते हुए इमाम की। दोस्तों ये भी गलत है जो चाइना कर रहा है, मैं कह रहा हूं जो चाइना कर रहा है ये भी गलत है, नहीं करना चाहिए। लेकिन ये जो इमाम कर रहा है ना वहां पर, और इस जैसे इमाम जो इटली में कर रहे हैं, ये भी गलत है। आप एक शरीफ लोगों का फायदा उठा रहे हैं। आपको नहीं पसंद है वेस्ट, आप मत, आप आते क्यों, मुझे ये समझ में नहीं आता आज तक। पाकिस्तान में तुम करते जहर फैलाते, तुम्हारे जैसे ZAKIR NAIK टाइप के छोटे तुम उर्दू स्पीकिंग ZAKIR NAIK बन जाते, तुम गंद मचाते वहां पे अपना पाकिस्तान में, वहां पे इतना मचा हुआ है तुम भी मचा लेते। नहीं, इनको जाना है वेस्टर्न कंट्रीज, फिर वहां पे फसाद करना है, और जब वो निकालेंगे वहां से एक्शन लेंगे, फिर आपको विक्टिम कार्ड प्ले करना है, फिर आपको कॉन्स्टिट्यूशन का हवाला देना है, ये सारे ड्रामे करना है। बॉस अब वेस्ट जाग चुका है, अब एक एक करके चुन चुन करके वो लोग डिपोर्ट कर रहे हैं और उनकी पुलिस एक्शन ले रही है। ये जो आज तक चलता चला गया ना, अब नहीं चलेगा ये।
ऐसे नहीं चलेगा।
तो ये था आज का वीडियो। देखा, ये चाइना के खिलाफ तो कभी बोलते नहीं, चाइना इनका सब कुछ बदल दिया, इनका निजाम ही चेंज कर दिया चाइना ने, फिर भी चाइना को तो ये पाकिस्तानी अब्बू ही मानते हैं। लेकिन भारत में जुल्म हो रहा है, वहाँ जुल्म हो रहा है, यहाँ जुल्म हो रहा है, पता नहीं क्या क्या विक्टिम कार्ड खेलते रहते हैं। पहले अपना निजाम बनाने की कोशिश करते हैं, फिर इनसे जब लोग परेशान हो जाते हैं ना, तब ये विक्टिम कार्ड खेलते हैं और फिर ये बातें करते हैं अमन की। भाई इतना ही अमन पसंद है तो सभी की इज्जत करो। है ये क्या पूरी दुनिया को मुस्लिम बनाना है, पूरी दुनिया को मुस्लिम उम्मा में बदलना है? मुस्लिम उम्मा ने क्या उखाड़ लिया? तो आज का वीडियो बस इतना ही। आपके क्या थॉट्स इस वीडियो के बारे में वो comment सेक्शन में बता देना। आप अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। यो यो किट्टू भाई।
जय श्री राम।